तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि भारत हर छेत्र के अंतरगत आत्म नर्भन नहीं है कुछ चीजों के अंदर भारत आत्म नर्भर है जब कि कुछ चीजों को भारत दूसरे देशों से इंपोर्ट करता है और ऐसा ही एक छेत्र है भारत के अंदर खाद्यानों का दर वी फिलाल की सीजन में हुआ है ऐसा आलू के साथ और आप सभी भी जानते हो कि भारत के अंदर आलू की खेती बड़े पेमाने पर की जाती है परन्तु यह भारत की अवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए जो हम आलू उगाते हैं वो काफी नहीं होता है और आलू को लेकर ह क्योंकि भारत की हर संकट के स्थिति में साथ खड़ी रहते हैं उनको फायदा होगा दरसल इसक्रीन पर आप सभी की स्क्रीन सोट देखिए जिसके माध्यम से एंसी जानकारी दी गई है कि भारत सरकार की तरब से अपने मित्र भूटान से आलू के इंपोर्ट की अनुमती दे दी गई है और यह जो अनुमती है वो जून 2023 तक के लिए है और तब तक भारत का जो खुद का आलू है वो अपने मार्केट में आ जाएगा और ऐसा करने की पीछे भारत सरकार के लिए बहुत ही बड़ी बजाय थी क्योंकि हमने जो आलू उगाया था उसका जो स्टाक ह भारत के पास वो कुशी मैनों का बचा हुआ है और यदि भारत के अंदर आलू के किलत आई तो आलू के लिए जनता को इधर उदर भटगना पड़ेगा और साथ में आप सभी भी जानते हो कि भारत जो अपने यहां पर आलू उगाता है उसकी फसल अपरेल मार्च तक आती है और इसलिए भारत सरकार को भूटान से आलू के इंपोर्ट के लिए राजी होना पड़ा क्योंकि भूटान से यदि भारत के यहां पर आलू आएगा तो भारत के यहां पर आलू का स्टाक मेंटेट बना रहेगा और साथ में जो कीमते हैं वो भी घरेलू इस तर पर बढ दिने जाते हैं तो भारत को आलू के लिए लगभग डेड़ से दो गुनी जादा कीमत देनी पड़ती है इसलिए भारत ने अपने मित्र भूटान से आलू का आयात करने का जो नड़ाय है बो लिया है खेर आप सभी के स्टोपेक पर क्या रहा है और क्या भारत को भूटान से यालू का आयात करना चाहिए था या फिर किसी और देश से कमेंट बोक्स आ फिर आवज दीजेगा वीडियो देखने के लिए धनबाद जैहिन